तो हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक नए वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं फाइनल मैट्रिक फाइनल बोर्ड परीक्षा 2023 में विज्ञान का 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्न और उसका उत्तर। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए साइंस का जो एग्ज़ाम होगा ना, उसके लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए। 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपको बता रहा हूँ। अगर ये प्रश्न को आप देख लेते हैं तो दोस्तों आपके फाइनल बोर्ड परीक्षा में यहाँ से क्वेश्चन 100% आएंगे, इसकी फुल गारंटी है। आपके बोर्ड एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन का आप पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आपको दो काम करना है। एक दोस्तों, सबसे पहला काम जो बहुत ज़रूरी है, जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है ना, यदि बोर्ड परीक्षा में आप 400 से ज़्यादा नंबर लाना चाहते हैं तो गूगल पर जाएं और सर्च करें mister Sharma target dot in. वहाँ पर आपको सारे सब्जेक्ट का इसी तरह से पीडीएफ मिल जाएगा, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का भी और सब्जेक्टिव क्वेश्चन का भी, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो यहाँ से ही पूछे जाएंगे। मैंने चैप्टर वाइज सारे वीवीआई गेस किया गया क्वेश्चन मेरे द्वारा दिया गया है। गूगल पर जाइए और सर्च करिए mister Sharma target dot in. इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिए। इसका जब पीडीएफ लीजिएगा तब वहाँ पर जाइएगा, पीडीएफ लेने के लिए बिल्कुल फ्री है। और दूसरा काम यह है कि नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, टेलीग्राम और Whatsapp Group का लिंक है, उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आपके जितने भी इन्फॉर्मेशन होंगे, जो भी VVI subjective question objective question होगा, मैं वहां पर शेयर करते ही रहता हूं। तो चलिए इस वीडियो को ज़्यादा बकबक ना करते हुए इस वीडियो को शुरुआत कर देते हैं। और अभी तक लाइक नहीं किया तो ज़रूर लाइक करिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इस चैनल पर रोज़ाना आपके सब्जेक्ट से जो भी vvi क्वेश्चन होता है मैं लेकर के आते ही रहता हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, केक या पावरोटी बनाने में बेकिंग पाउडर का उपयोग क्यों किया जाता है? तो इसका आंसर ये है, केक या पावरोटी बनाने में बेकिंग पाउडर का उपयोग इसीलिए, सॉरी दोस्तों यहाँ टाइपिंग में मिस्टेक है, इसीलिए लिखिएगा, इसीलिए किया जाता है क्योंकि इसमें बेकिंग पाउडर, बेकिंग सोडा और टार्ट्रिक अम्ल का मिश्रण होता है। जब इसे जल में मिलाया जाता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त करता है और इसीलिए हम लोग केक या पावरोटी बनाने में इसका उपयोग करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड गैस जब मुक्त होता है ना तो वो फूल जाता है, ठीक है। तो केक या पावरोटी बनाने में बेकिंग पाउडर का जो उपयोग किया जाता है उसको फुलाने के लिए, ताकि देखने में अच्छा लगे, सुंदर लगे, खूबसूरत लगे। तो ये था आपका first question. Second number question है, कंकाली रासायनिक समीकरण क्या है, एक उदाहरण देकर के समझाएं। तो मैं आपको अच्छे ढंग से समझा रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा।
कंकाली रासायनिक समीकरण को ही हम लोग असंतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं, ठीक ना। तो देखिए कंकाली रासायनिक समीकरण का जो परिभाषा है वह समीकरण जिसमें समीकरण के दोनों तरफ प्रत्येक तत्वों के परमाणु की संख्या बराबर ना हो उसे कंकाली रासायनिक समीकरण कहते हैं और इसी को हम लोग असंतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं। board exam में आप इस तरह से लिखिएगा ना तो आपके पूरे नंबर दिए जाएंगे, इस बात का ख्याल रखिएगा दोस्तों, ठीक है। बढ़ते हैं थर्ड नंबर क्वेश्चन की ओर। अब यहाँ पे उदाहरण के लिए कहा जा रहा है, तो देखिए क्या लिखेंगे, उदाहरण के लिए लिखेंगे H two plus O two arrow H two O. यहाँ पे कहता है कि समीकरण के दोनों तरफ प्रत्येक तत्वों की परमाणुओं की संख्या बराबर ना हो, ना हो। तो देखिए इधर जो है आपका तीर के बाएं तरफ, मैं आपको थोड़ा सा कलर बदल देता हूँ, बिल्कुल आराम से करिए, रटना नहीं है, मैं आपको समझा रहा हूँ। देखिए समीकरण के बाएं तरफ जो है ना आपका हाइड्रोजन दो बार है, दाएं तरफ भी हाइड्रोजन दो बार है, लेकिन समीकरण के बाएं तरफ ऑक्सीजन दो बार है और दाएं तरफ ऑक्सीजन एक बार है, यानी दोनों तरफ प्रत्येक तत्वों के परमाणु की संख्या बराबर नहीं है। इसे ही हम असंतुलित रासायनिक समीकरण कहते हैं और कंकाली रासायनिक समीकरण भी कहते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन दिया गया है, ध्यान दीजिएगा। अपरूपता, अपररूपता क्या है, कार्बन के कितने अपररूप हैं, इनमें कौन कठोर और कौन मुलायम होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके board exam के दृष्टिकोण से, 2023 में ये क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। देखिए इसका आंसर क्या होगा। अपररूपता क्या है, जो एक से अधिक रूप में पाया जाए, जिसकी भौतिक और रासायनिक गुण भिन्न भिन्न होते हैं, उसे अपर रूप कहते हैं और इस घटना को अपर रूपता कहते हैं। मैं जानता हूँ आपको कुछ समझ में नहीं आएगा, आया होगा। जो यानी ऐसा चीज़ जो एक से अधिक रूप में पाया जाए, जिसकी भौतिक और रासायनिक गुण अलग अलग होते हैं, उसे अपर रूप कहते हैं और इस घटना को अपररूपता कहते हैं। और इस सवाल में पूछता है कार्बन के कितने अपर रूप हैं, तो कार्बन के तीन अपर रूप हैं। पहला मनु यहाँ नहीं होगा, यहाँ हीरा दीजिएगा, इस तरह से लिखना है, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया टाइपिंग में, आप लोग कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं। पहला हीरा दीजिएगा, हीरा, दूसरा है ग्रेफाइट और तीसरा है फुलेरीन। यानी कार्बन के कितने अपर रूप होते हैं, मुख्य रूप से अगर ऑप्शन में तीन नहीं दिया है तो दो दीजिएगा, ठीक है। अगर ऑप्शन में तीन नहीं दिया है तो दो देना है, नहीं तो आपको तीन देना है, ठीक ना। और इस तरह से दोस्तों यहाँ देखिए मैंने इसके बारे में भी लिख दिया है कि इसमें हीरा जो होता है वह कठोर होता है और ग्रेफाइट मुलायम होता है, सॉफ्ट होता है। हीरा जो होता है ना विद्युत का कुचालक होता है और ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक होता है, इसे भी जरूर ध्यान रखिएगा। चलिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, डोबेराइनर का त्रियक नियम क्या है। डोबेराइनर का त्रियक नियम क्या है, जब तक तुम को बढ़ते हुए, सॉरी दोस्तों यहाँ कहता है जब तत्वों को, यहाँ क्या लिखेगा, जब तत्वों को बढ़ते हुए, जब तत्वों को इस तरह से लिखेंगे, जब ज़्यादा टाइपिंग में गड़बड़ नहीं है, अब आपको गड़बड़ नहीं मिलेगा। जब तत्वों को बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के क्रम में सजाया जाए तो मध्यवर्ती तत्व का परमाणु द्रव्यमान अन्य दो तत्वों के परमाणु द्रव्यमानों के द्रव्यमानों के बराबर और बराबर लगभग बराबर होता है, द्रव्यमानों के लगभग बराबर होता है। यहाँ पे आप क्या लिखिएगा, द्रव्यमानों के लगभग बराबर होता है, ठीक है ना। बढ़ते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन की ओर। न्यूलैंडस का, न्यूलैंड या न्यूलैंडस का अष्टक नियम क्या है? यदि तत्वों को बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमान के क्रम में सजाया जाए तो किसी भी तत्वों से प्रारंभ करने पर, किसी भी तत्वों से प्रारंभ करने पर आठवें तत्वों के गुण पहले तत्वों के गुण के गुणों के समान होंगे। जैसे कि संगीत का आठवां स्वर पहले वर्ण के समान होता है, पहले, पहले स्वर्ग के समान होता है, पहले स्वर, स्वर्ग नहीं स्वर देना है यहाँ पे, यहाँ पे क्या देना है, स्वर, इस तरह से, ठीक है ना, स्वर। नहीं समझे होंगे, मैं आपको अब समझाता हूँ। देखिए, यानी सा रे गा मा, सा रे गा मा पा ध पा ध नी सा, तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी संगीत के आठ स्वर होते हैं, सा रे गा मा पा ध नी सा। अगर हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं ना सा से, ध्यान दीजिएगा, अगर हम लोग सा से शुरू करते हैं तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ होता है ना, यानी सात तक तो वैसा ही गया, लेकिन जो आठवां स्वर आता है तो फिर से वही स्टार्ट हो जाता है जो पहले स्वर में था, ठीक है। तो यही है आपका न्यूलैंडस का अष्टक नियम। बढ़ते हम लोग मेंडलीफ का आवर्त नियम क्या है? यदि तत्वों को बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमानों के क्रम में सजाया जाए तो एक निश्चित संख्या के बाद समान गुण वाले तत्व पाए जाते हैं, जिसे हम लोग मेंडलीफ का आवर्त नियम कहते हैं। इस तरह से आप अगर आप एग्जाम में लिख देंगे ना तो आपका दो नंबर कोई नहीं काटेगा, ठीक है ना। बढ़ते हैं सात नंबर क्वेश्चन की ओर। आधुनिक आवर्त नियम क्या है? यदि तत्वों को बढ़ते हुए परमाणु द्रव्यमानों के, यदि तत्वों को बढ़ते हुए परमाणु, यहाँ देखिए परमाणु द्रव्यमानों के परमाणु संख्या के क्रम में सजाया जाए, यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है दोस्तों। यदि तत्वों को बढ़ते हुए, यदि तत्वों को बढ़ते हुए परमाणु संख्या के क्रम में सजाया जाए तो एक निश्चित संख्या के बाद समान गुण वाले तत्व पाए जाते हैं। ये जो हम नहीं बोले हैं तो इसको नहीं लिखना है। क्या लिखेंगे? यदि तत्वों को, यदि ये लिखना है, यदि तत्वों को बढ़ते हुए, बढ़ते हुए तक लिखेंगे, बढ़ते हुए परमाणु संख्या के क्रम में सजाया जाए तो एक निश्चित संख्या के बाद समान गुण वाले तत्व पाए जाते हैं। एक बार फिर से समझ लीजिए, यदि तत्वों को बढ़ते हुए परमाणु संख्या के क्रम में सजाया जाए तो एक निश्चित संख्या के बाद समान गुण वाले तत्व पाए जाते हैं। ये आपको नहीं लिखना है, ठीक ना। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हम लोग साबुन और अपमार्जक में अंतर स्पष्ट करें। तो साबुन के बारे में देखिए, साबुन उच्च वसा अम्लों के सोडियम लवण है। यह जल में घुलन कम घुलनशील है, मतलब घुलता कम है, और पानी के साथ जो है ना यह झाग भी कम देता है। कौन? साबुन।
और इसमें सफाई की क्षमता कम होती है। इसी का उल्टा कर दीजिएगा ना तो आपका अपमार्जक हो जाएगा, फिर भी मैंने लिख दिया है, ठीक ना। देखिए अपमार्जक के बारे में, साबुन क्या था आपका, देख लीजिए साबुन क्या है, उच्च वसा अम्लों अम्लों के सोडियम लवण है, लेकिन अपमार्जक जो है ना यह लंबी श्रृंखला वाले सल्फोनिक अम्ल के सोडियम लवण है, ठीक है। और यह जल में अधिक घुलनशील है और साबुन कम घुलनशील है। यह पानी के साथ ज़्यादा झाग देता है, कौन, अपमार्जक, ये जो अपमार्जक है, लेकिन साबुन कम झाग देता है। अपमार्जक में यानी कि इसमें सफाई की क्षमता ज़्यादा होती है और साबुन में कम होता है। तो इस तरह से आप लोग अंतर लिख सकते हैं। नौ नंबर क्वेश्चन है, धमनी और शिरा में अंतर बताइए। तो पहले धमनी के बारे में जान लीजिए। इसमें रक्त का बहाव हृदय से अंग की ओर होता है और इसकी आंतरिक भित्ति, इसकी आंतरिक भित्ति मोटी, पेशीय तथा लचीली होती है, ठीक है दोस्तों। अब शिरा के बारे में देखिए, शिरा के बारे में दिया है कि इसमें रक्त का बहाव अंग से हृदय की ओर होता है और इसकी आंतरिक भित्ति पतली होती है। यहाँ लचीली होती है और यहाँ पतली होती है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। दस नंबर क्वेश्चन है, प्रत्यावर्ती धारा एवं दिष्ट धारा में अंतर स्पष्ट के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। प्रत्यावर्ती धारा के बारे में पहले समझिए। इसमें धारा का मान तथा दिशा समय के साथ दोनों बदलता है। इसे आसानी से उत्पन्न किया जा सकता है। यह अधिक घातक होता है। कौन? प्रत्यावर्ती धारा, यानी इसे हम लोग एसी कहते हैं, अल्टरनेटिंग करेंट। और दिष्ट धारा, इसमें केवल धारा का मान बदलता है, इसे उत्पन्न करने में कठिनाई होती है और यह कम घातक होता है। इसे हम लोग डीसी करंट कहते हैं, है ना, डायरेक्ट करंट। कहने का मतलब ये हुआ इसमें बैटरी सब आता है। क्या आता है? बैटरी सब आता है आपका, ठीक है। चलिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए इस वीडियो में, तारे टिमटिमाते हैं किंतु ग्रह नहीं टिमटिमाते, क्यों? तो तारे टिमटिमाते हैं किंतु ग्रह नहीं, क्योंकि तारों की तुलना में ग्रह पृथ्वी के बहुत अधिक निकट है। फलस्वरूप तारों के प्रकाश का लगभग बिंदु स्रोत समझा जा सकता है, जबकि ग्रह फैला हुआ अर्थात विस्तृत पिंड होता है जैसा होता है। इसलिए ग्रह से आती किरणें वायुमंडलीय घट बढ़ के कारण थोड़ा विचलन मालूम नहीं पड़ता है। और हम कहते हैं कि तारे तो टिमटिमा रहे हैं लेकिन ग्रह नहीं टिमटिमाते हैं, क्योंकि ग्रह जो है ना वह पृथ्वी के बहुत निकट होता है। क्या होता है? बहुत निकट। ये ऑप्शन में भी काम आ सकता है। और तारे के बारे में पूछा जाए कि तारे जो टिमटिमाते हैं या चमचमाते हैं वह किसके कारण? तो वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण या प्रकाश के अपवर्तन के कारण, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, उदासीनीकरण अभिक्रिया क्या है, कोई एक उदाहरण दे। तो इसका आंसर होगा अम्ल एवं क्षार। क्षार ऐसे लिखना था, ठीक है, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है, कॉम्प्रोमाइज़ कर लीजिएगा, मैंने आपको बता दिया है। अम्ल एवं क्षारक, अम्ल एवं क्षारक अभिक्रिया के फलस्वरूप अम्ल एवं क्षार के, अम्ल एवं क्षार के लिखिएगा, अम्ल एवं क्षार के अभिक्रिया के फलस्वरूप लवण एवं जल बनता है, इसे उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है दोस्तों।
उदाहरण के लिए देख लीजिए, यहाँ पे लिखिएगा N A O H plus H C L arrow, इस एरो ऐसे देना है, ठीक ना, N A C L plus H C L, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन क्लोराइड। जब सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ हाइड्रोजन क्लोराइड को मिलाते हैं ना तो सोडियम क्लोराइड बनता है और यहाँ पे ये बच जाता है, ठीक है। सोडियम, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सोडियम को किरोसिन में डुबाकर क्यों रखा जाता है? तो ध्यान दीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सोडियम सामान्य ताप पर नमी एवं हवा के ऑक्सीजन के साथ तेजी से अभिक्रिया करता है, ठीक है, और सोडियम हाइड्रोक् सोडियम ऑक्साइड बना देती है। कहने का मतलब ये हुआ, सोडियम जो है ना कम ताप पर भी और नमी पर भी, या आ, कम ताप पर नमी या ऑक्सी नमी एवं हवा के ऑक्सीजन के साथ तेजी से अभिक्रिया कर लेता है और सोडियम ऑक्साइड बना देता है। इसीलिए सोडियम जो है ना वह किरोसिन में ना तो घुलती है और ना ही कोई अभिक्रिया करती है, इसलिए सोडियम को किरोसिन में डुबाकर रखा जाता है, क्योंकि बाहर रहेगा तो हवा के साथ ऑक्सीकृत होकर के ऑक्साइड बना देगा, सोडियम ऑक्साइड। लेकिन जब किरोसिन के तेल में यानी मिट्टी तेल में जब सोडियम को हम रख देते हैं तो वहाँ पर कोई अभिक्रिया नहीं करता, ना ही घुलता है। इसलिए सोडियम को सेफ रखना जो है ना वो मिट्टी तेल में ही है। चौदह नंबर क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभिक्रियाशील समूह किसे कहते हैं? किसी एक अभिक्रियाशील समूह का नाम लिखें। पहला क्वेश्चन मतलब इसका आंसर जो होगा ना वह कार्बनिक यौगिकों में विद्यमान वैसे समूह को अभिक्रियाशील समूह कहते हैं जिसके ऊपर उनके मुख्य गुण निर्भर रहते हैं। इसे हम लोग क्या कहते हैं, अभिक्रियाशील समूह। अब इसका मैंने एक एग्जाम्पल दे दिया है, उदाहरण दे दिया है, जैसे में एथिल अल्कोहल का अभिक्रियाशील समूह जो होता है वह होता है सिंगल बॉन्ड OH, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया दोस्तों। पंद्रह नंबर क्वेश्चन दिया गया है, लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं? तो लोहे की वस्तुओं को जंग से बचाने के लिए लोहे को पेंट करते हैं। लोहे को पेंट कर देंगे तो जो भी उस पर धूल कण या पानी का कण लगेगा तो केवल और केवल जो है ना पेंट के ऊपर ही लगेगा, लेकिन लोहा ज्यों का त्यों सुरक्षित रहेगा। इसलिए हम लोग लोहे को पेंट कर देते हैं जंग से बचाने के लिए, उसमें जंग लगेगा भी नहीं। जंग लगने के लिए आवश्यक दो शर्तें हैं, जल होना और उस ऑक्सीजन का होना बहुत ज़रूरी है, तभी जंग लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह है, अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन करता है क्यों? तो आंसर होगा, अम्ल का जलीय विलयन विद्युत का चालन इसलिए करता है क्योंकि हम जलीय विलयन में कैटायन एवं एनायन में अपघटित हो जाता है। क्योंकि जलीय विलयन में हम नहीं देना यहाँ पे, क्योंकि जलीय विलयन में कैटायन एवं एनायन में अपघटित हो जाता है जल जलीय विलयन में जाकर के। कौन? तो अम्ल का जो जलीय विलयन है ना वह बहुत ही विद्यमान का चालन करता है, इसलिए विद्युत का चालन इसलिए करता है क्योंकि क्योंकि जलीय विलयन में कैटायन एवं एनायन में वह अपघटित हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सत्रह नंबर क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए, पहला है, कहता है कि निम्नलिखित की परिभाषा को लिखे। पहला है खनिज किसे कहते हैं। भूपर्पटी का मतलब होता है पृथ्वी में पाए जाने वाले प्राकृतिक रूप से तत्व या यौगिक को खनिज कहा जाता है। प्राकृतिक रूप से मतलब पहले से जो वस्तु पाया जाता है पृथ्वी के अंदर में वो।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दूसरा है अयस्क। वैसे खनिज जिनसे धातु का व्यावसायिक उत्पादन होता है उसे अयस्क कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है गैंग। अयस्क में मिट्टी, कंकर, बालू आदि अवांछनीय पदार्थ मिश्रित रहते हैं, इन्हें हम लोग गैंग कहते हैं। गैंग को मैट्रिक्स भी कहा जाता है दोस्तों। परिभाषा है छोटा छोटा, ध्यान से देख लीजिए। उसके बाद है निस्तापन। अयस्कों को ऐसे लिखेगा अयस्क, थोड़ा सा मिस्टेक है टाइपिंग करने में। अयस्कों को क्या लिखेगा, अयस्कों को उचित तापक्रम पर गर्म करके ऑक्साइड में बदलने की क्रिया निस्तापन कहलाती है। उसके बाद है पाँच, पांचवा नंबर है सत्रह नंबर क्वेश्चन का पांचवा नंबर सवाल, भर्जन। अयस्क के वायु के नियंत्रित, अयस्क के वायु के नियंत्रित आपूर्ति में उसके द्रवणांक से कम तापक्रम पर तीव्रता से गर्म करने की क्रिया को भर्जन कहते हैं। ठीक है दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सारे सब, आ, सारे क्वेश्चन का पीडीएफ लेने के लिए जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है mister Sharma target dot in, ये गूगल पर आपको सर्च करना है। यहाँ से आपको सारे सब्जेक्ट का ऑब्जेक्टिव और subjective question, VVI subjective question, VVI objective question आपको देखने को मिलेगा। वहाँ पर आपको ऑनलाइन टेस्ट देने की भी सुविधा है, इसलिए आप लोग गूगल में जाइएगा और सर्च बार में लिखिएगा mister Sharma target dot in. अठारह नंबर क्वेश्चन है, समजातीय श्रेणी किसे कहते हैं। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कार्बनिक यौगिकों की वह श्रेणी जिसके सभी सदस्यों में एक ही अभिक्रियाशील समूह रहता है और जिसके किसी भी दो क्रमागत सदस्यों के बीच सिंगल बॉन्ड सी एच टू का अंतर रहता है, उसे समजातीय श्रेणी कहते हैं, समजातीय श्रेणी कहते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे देखिए कह, इसके कहने का मतलब क्या हुआ, सिंगल बॉन्ड सी एच टू ऐसे लिखेंगे। ठीक है, मैं आपको समझाता हूँ। जैसे मीथेन का होता है आपको सी एच फोर, इथेन का होता है सी टू एच सिक्स होता है ना। दोनों में कितने का अंतर है दोस्तों, तो एक मैंने कहा एक कार्बन और एक हाइड्रोजन का अंतर है। देखिए यहाँ पे एक कार्बन है, यहाँ पे दो कार्बन है, मतलब कार्बन में एक कार्बन का अंतर है। हाइड्रोजन में देखिए यहाँ चार है और यहाँ छः है, तो दो हाइड्रोजन का अंतर है। तो वही हमने यहाँ पे लिखा ये कि एक कार्बन और दो हाइड्रोजन का अंतर है दोस्तों।
इस श्रेणी के सदस्य समजात कहलाते हैं। समजात यानी समजातीय श्रेणी के जो भी सदस्य हैं ना उसे हम लोग समजात कहते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए दोस्तों 19 नंबर क्वेश्चन है, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया की परिभाषा को उदाहरण के साथ लिखिए। मैं आपको उदाहरण भी इस वीडियो में दिखाने वाला हूं, इस वीडियो को ध्यान से देखिए। ऐसी अभिक्रिया जिनके फलस्वरूप ऊष्मा, ऊष्मा मुक्त होती है उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। यहाँ पे क्या लिखेंगे, ऊष्मा ऐसे लिख लीजिएगा, ऊष्माक्षेपी, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, यानी कहता है ऐसे अभिक्रिया जिनके फलस्वरूप ऊष्मा मुक्त होती है उसे ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है दोस्तों। इसका मैं आप लोगों को एक, एग्जाम्पल दिखा देता हूँ, उदाहरण दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों ये है आपका उदाहरण, यानी C A O calcium oxide plus H two O, यानी कैल्शियम ऑक्साइड जब जल के साथ अभिक्रिया करता है ना तब आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाता है, जिसमें ऊष्मा जो होता है ना वो उड़ जाता है, ऊष्मा जो है यहाँ से उड़ जाता है। इस एरो का मतलब हुआ उड़ जाना, इस अभिक्रिया से ऊष्मा चला जाता है। तो ये ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया यानी कि इस अभिक्रिया से ऊष्मा का निष्कासन हो जाता है, उसे हम लोग ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। तो ये था आपका उसका उदाहरण। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों इस वीडियो का, ऊष्माशोषी अभिक्रिया की परिभाषा को उदाहरण के साथ लिखें। ऐसी अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा शोषित होती है उसे ऊष्माशोषी अभिक्रिया कहते हैं, ठीक है। अब इसका भी एग्जाम्पल देख लीजिए दोस्तों। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इस 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्न में से, सब्जेक्टिव प्रश्न में से, लघुत्तरीय प्रश्न में से आपको सबसे पहले यानी पहले से कितने प्रश्नों का जवाब आपको आता था, तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। चलिए अब इसका हम लोग उदाहरण देख लेते हैं। ये है देखिए उसका उदाहरण, ध्यान से देख लीजिएगा। यहाँ पे N H four C L plus B A O H two plus ऊष्मा, यानी ऊष्मा का इसमें अवशोषण हो रहा है, ले रहा है, और बनता क्या है B A C L two barium chloride H two O जल और एन एच थ्री अमोनिया। यहाँ से क्या करता है इस समीकरण से ये, हाँ देखिए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं ना तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। तो दोस्तों इस 20 प्रश्न में आपको कितने प्रश्न का जवाब पहले से आता था ये कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। और जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है ना, जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, गूगल में जाना है। यदि आपको 400 से ज़्यादा नंबर लाना है अभी भी बचे हुए समय में, तो आपको गूगल पर जाइए और लिखिए mister Sharma target dot in. यहाँ पर आपको सारे सब्जेक्ट का ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है ना पहले से है। तो वहाँ पर एक मैंने क्या किया है कि चैप्टर वाइज जो है ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को डाल दिया है, जिससे कि आप लोग चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इतना ही कर लेंगे तो आपके board exam में जो 50 नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है और साइंस में 40 और सोशल साइंस में 40 का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है, वहाँ से आपका ऑब्जेक्टिव का टेंशन पूर्ण रूपेण से ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में मैंने आपको जो समझाया आपको पसंद आया होगा, तो लाइक करिएगा और पसंद ना आए तो डिसलाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि पसंद आए तभी लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लिया और एक प्यारा सा एक कमेंट कर दीजिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ गया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।